नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं आपका दोषाकारा Vedic Astrology के चैनल में।
आज हम शिव पंचाक्षर स्तोत्र के बारे में समझेंगे, उसके अर्थ को और उसके महत्व को। तो सबसे पहले पंचाक्षर का मतलब क्या होता है? देखिए, पंचाक्षर का मतलब है पांच अक्षर। आप लोग हमेशा ओम नमः शिवाय का जाप करते हैं, उसी में से अगर आप नमः शिवाय लें तो नौ म शि व और ये निकल के आता है। तो श्लोक की शुरुआत क्रमशः नौ से, फिर म से, फिर सी से, फिर व से और फिर य से होती है, है ना। तो ये निकल के आता है नमः शिवाय। तो शिव पंचाक्षर स्तोत्र के प्रत्येक श्लोक में भगवान शिव के स्वरूप का वर्णन किया गया है, जैसे कि नागेंद्र हाराय, दिगंबराय, नीलकंठाय, और श्लोक के अंत में भोले बाबा को नमस्कार किया जाता है। तो हम एक एक करके इस श्लोक को पहले पढ़ेंगे और फिर उसके भावार्थ को समझने की कोशिश करेंगे। शिव को जी को प्रसन्न करने का ये बहुत ही अचूक स्रोत है, है ना। अगर एस्ट्रोलॉजिकली समझें तो जिनके भी कुंडली में चंद्रमा सही पोजीशन पे नहीं है, या फिर उनको कष्ट प्रदान कर रहा है, या वो ग्रसित है राहु से, या फिर उस पर राहु की दृष्टि है, या फिर वो छः आठ बारह में चंद्रमा है या लगन से उनकी मित्रता नहीं है, किसी भी स्थिति में अगर वो इल प्लेस्ड है, सही जगह पे नहीं है, उसका आपको बुरा प्रभाव मिल रहा है, आप उसकी दशा अंतर्दशा में चल रहे हैं, तो शिव पंचाक्षर स्तोत्र का जाप करना बहुत ही लाभकारी रहेगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं पहले श्लोक से, जो है कि नौ से शुरू होता है। और आप देखेंगे श्लोक के अंत में हमेशा ही उस अक्षर के बारे में बताया गया है। तो आगे चल शुरू करते हैं। पहला है नागेंद्र हाराय त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय महेश्वराय नित्याय शुद्धाय दिगंबराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय। अब इसका अर्थ क्या है? जिनके कंठ में सांपों का हार है, जिनके तीन नेत्र हैं, भस्म ही जिनका अंगराग है, दिशाएं जिनके वस्त्र हैं, उन अविनाशी महेश्वर नौकार स्वरूप शिव को मैं नमस्कार करता या करती हूँ। अब जो दूसरा श्लोक है वो है मंदाकिनी सलिल चंदन चर्चिताय नंदीश्वर प्रमथनाथ महेश्वराय मंदार पुष्प बहुपुष्प सुपूजिताय तस्मै मकाराय नमः शिवाय। अर्थात गंगा की धारा द्वारा जो शोभामान है, जो चंदन से अलंकृत है, मंदार पुष्प तथा अन्यान्य पुष्पों से जिनकी सुंदर पूजा हुई है, उन नंदी के अधिपति और प्रमथ यानी शिव के गण अथवा पारिषद के स्वामी महेश्वर के मौकार स्वरूप शिव को मैं नमस्कार करता या करती हूँ।
अब जो तीसरा श्लोक है वो है शिवाय गौरी बदनाब्ज वृंद सूर्याय दक्षाधर नासकाय श्रीनीलकंठाय वृषभध्वजाय तस्मै शिकाराय नमः शिवाय। भावार्थ, जो कल्याण स्वरूप हैं, पार्वती जी के मुख कमल को विकसित यानी प्रसन्न करने के लिए जो सूर्य स्वरूप हैं, जो राजा दक्ष के यज्ञ का नाश करने वाले हैं, जिनकी ध्वजा में बैल का चिन्ह है, उन शोभाशाली श्री नीलकंठ के सीकार स्वरूप को मैं नमस्कार करता हूँ या करती हूँ। अब जो चौथा श्लोक है, वशिष्ठ कुंभोद भवगौतमार्य मुनिंद देवार्चित शेखराय चंदार्क वैश्वानर लोचनाय तस्मै वकाराय नमः शिवाय। अर्थात वशिष्ठ, अगस्त और गौतम आदि श्रेष्ठ ऋषि मुनियों ने तथा इंद्र आदि देवताओं ने जिन देवाधिदेव शंकर जी की पूजा की है, चंद्रमा, सूर्य और अग्नि जिनके नेत्र हैं, उन वकार स्वरूप शिव को मैं नमस्कार करता या करती हूँ। अब पांचवा और अंतिम श्लोक है, यक्ष स्वरूपाय जटाधराय पिनाकहस्ताय सनातनाय दिव्याय देवाय दिगंबराय तस्मै यकाराय नमः शिवाय। अर्थात जिन्होंने यक्ष रूप धारण किया है, जो जटाधारी हैं, जिनके हाथ में पिनाक अर्थात धनुष है, जो दिव्य सनातन पुरुष हैं, उन दिगंबर देव या स्वरूप शिव को मैं नमस्कार करता या करती हूँ। पंचाक्षरमिदं पुण्यम यः पठे शिव सन्निधौ शिवलोकमाप्नोति शिवेन सह मोदते। अर्थात जो शिव के समीप इस पवित्र पंचाक्षर मंत्र का पाठ करता है वह शिवलोक को प्राप्त होता है और वह शिव जी के साथ आनंदित होता है। इति श्री शिव पंचाक्षर स्तोत्रम संपूर्णम। अब यह स्तोत्र समाप्त हुआ। मैं आशा करता हूँ आपको ये अर्थ जानने के बाद यह पाठ करने का और मन करेगा, आप दिल से करेंगे और शिव जी के आशीर्वाद को प्राप्त होंगे और उनके शरण में होंगे, आपके सारे कष्ट वो दूर कर देंगे। इन्हीं आशाओं के साथ मैं समाप्त करता हूँ। ओम नमः शिवाय। बहुत बहुत धन्यवाद।